जै माता दी, आदमें आपके साथ शेर करने वाली हूँ शनिवार व्रत की पौरानी कथा और ये कथा इस परकार है एक समय सभी नवग्रह, सोरे, चंद्रमा, मंगल, बुद्ध, ब्रेहसपती, शुक्र, शनी, राहू, केतु में विवाज छड़ गया की इन में से सबसे बड़ा कौन है, सभी आपस में लड़ने लगे और कोई निर्णय ना होने पर देवराज इंद्र के पास पहुचे, इंद्र इंसे घवरा गये और इस निर्णय को देने में अपनी आसमर्था चताई, परंतु नों ने कहा कि इस समय पृत्मी पर राजा विक् क्योंकि वे चानते थे कि जिस किसी को भी छोटा बताया, वही कुपित हो उठेगा, तब राजा को एक उपाय सुझा, उन्होंने स्वन, रजत, कास, पीतल, सीशा, रांगा, जस्ता, अब्रग और लोहिस से नो सिंखासन बनवाए और उन्हें इसी क्रम में रख दिये, फि अपने अपने सिंखासन पर स्थान ग्रहन करें, जो अंतिम सिंखासन पर बैठेगा, वही सबसे चोटा होगा, इस अनुसार लोह का सिंखासन सबने सबसे बाद में होने के कारण सनिदेव सबसे बाद में बैठे, तो वही सबसे चोटे कहलाए, उन्होंने सोचा कि राजा नहीं जान बुझकर किया है, उन्होंने कुपित हो राजा से कहा, राजा तू मुझे नहीं जानता, सूरी एक राशी में एक महिना, चंद्रमा सवा दो महिना, अंगल देड़ महिना, बिरस्पती तेरह महिना, वबुद्ध और शुक्र एक-एक महिना विजरन करते हैं, परंत साबधान रहना, ऐसा कहकर कुपित होते वे शनी देव वहां से चले गए, अन्य देवता कुशी कुशी चले गए, कुछ समय बाद राजा की साड़े साती आये, तब शनी देव घोडों के सौदागर बनकर वहां आये, उनके साथ कई बढ़िया घोडे थे, राजा नहीं सम भिशन बन में पहुच कर वह अंतर ध्यान हो गया और राजा वहुगा प्यासा भटकता रहा, तब एक गौले ने उसे पानी पिलाया, राजा ने प्रसंद होकर उसे अपनी अंगूठी दी, वह अंगूठी देकर राजा नगर को चल दिया, और वहां अपना नाम जैन खिलाने के लिए अपने साथ घर ले गया, वहां उसने खोटी पर देखा कि एक हार तंगा है, जिसे खोटी निगल रही है, थोड़ी देर में पूरा हार गायब हो गया, तब सेठ ने आने पर देखा कि हार गायब है, उसने समझा कि वीका ने उसे चुराया है, उसने वीका अपनी गाड़ी में बिठा लिया वह अपने जीव से बैलों को हांकने लगा उस काल राजा की शनी दशा समाप्त हो गई वर्षा काल आने पर वह मलहार गाने लगा तब वह जिस नगर में था वहां की राजकमारी मन भावनी को वह इतना भाया कि उसने मन ही मन फ्रन कर दिया क वह उस राख गाने वाले से ही भिभा करेगी उसने दासी को ढूनने भीजा दासी ने बताया कि वह एक चौरंगीया है फरंदु राजकमारी ना मानी अगले ही दिन उसने अंशन पर बैड़ गए की बीभा करेगी तो उसी से ही उसे बहुतेरे समझाने पर भी वह ना मानी तो राजा ने उस तेली को बुला भीजा और विभा की तियारी करने को कहा। फिर विभा राजकुमारी से हो गया। तब एक दिन सोते वे स्वपन में शनीदेव ने राजा से कहा राजान देखा तुमने मुझे छोटा बताकर कितना दुख चेला है। तब राजा ने उनसे शमा मांगी और प्रातना की कि हे शनी देव जैसा दुख मुझे दिया है किसी और को ना दे शनी देव मान के और कहा कि जो मेरी कथा और वरत कहेगा उसे मेरी दशा में कोई दुख न होगा जो नित्ते मेरा ध्यान करेगा और चीटियों को आटा उसके सारे मनोरत पूर्ण होंगे साथ ही राजा को हाथ पैर वापस दिये प्राते आँख खुलने पर राजकुमारी ने दिखा तो वह आशर चकित रहे गई विका ने उसे बताया थे कि वह उज्जैन का राजा विक्रमा देते हैं सभी अत्यंत प्रसन हुए सेठ ने जब अपने घर नाना परकार के वेंजनों से राजा का सतकार किया साथ ही सब ने देखा कि जो खूटी हार निगल गई थी वह सब उसे उगल रही है सेठ ने अने को मोरे देकर राजा का धन्यवाद किया और अपनी कन्या श्री कवरी से पानी ग्रहन का निवेदन किया राजा न ने उनका स्वागत किया, सारे नगर में दीप माला हुई, वा सबने खुशी मनाई, राजा ने घोशना की कि मैंने शनी देव को सबसे छोटा बताया था जबकि असल में वही सर्वु परी है, तब से सारे राजे में शनी देव की पूजा और कथा नेमेत रुप से होने लगी सारी पर जाने बहुत समय खुशी और आनंद के साथ बिताया, जो पूज़ शनी देव की कथा को सुनता अत्वा पढ़ता है, उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं, ब्रत के दिन इस कथा को अवश्य पढ़ना चाहिए, और इस परकार शनीवार की ब्रत कथा समाप्त हुई झाले परकार शनीवार के स सबस्क्राइए, और शना चाहिए, और एंकार हो जात्वार की ब्रत की कौर समाप्त हुई जा खुशी।